Friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम ladddu gopal जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनाने वाले हैं। ये हमारे नीचे का घेर है, ये दोनों हमारे चोली है और वो ऊपर हमारी कैप है। चोली और कैप एक ही में ज्वाइंट हो जाएगी। तो चलिए कर लेती हूँ, इसमें हमें कुछ भी नहीं करना है। चलिए चोली ज्वाइंट करके फिर पहना के दिखाती हूँ आपको। अब देखिए गाइस, मैंने सब कुछ सिल दिया है और ये ड्रेस मैंने चार नंबर के कान्हा के लिए बनाई है, तो चार नंबर को ही आपको पहना के दिखा रही हूँ। बट ये सेम ड्रेस आप पाँच नंबर और तीन नंबर को भी पहना पाएंगे। ये देखिए, इस तरह से करके हम इसे पहनाते हैं, बहुत सुंदर लगती है और पूरी कवर है, कहीं से भी ठंड नहीं लगेगी कान्हा को। ये जो डोरी है वो हम बांध लेंगे, गोद में लेके बांध देती हूँ, जल्दी से बच जाएगा। वीडियो भी बहुत लंबी नहीं होगी, वीडियो में वैसे दिखा के बांधने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। ये मैंने बांध दिया, आप देखें कितनी अच्छी फिटिंग आई है। कैप भी बहुत अच्छे से फिट है, पूरा कान ढका है कान्हा का, कहीं से भी ठंड नहीं लगेगी। अब हम स्कर्ट पहना देंगे। तो स्कर्ट तो हमारी बहुत सुंदर है। ये देखिए, ये इस तरह से मैंने बनाया है। सभी साइज की measurement chart दी है आपको, आप इसे किसी भी साइज में बना सकते हैं और इजीली अपने कान्हा को पहना सकते हैं। बहुत खूबसूरत लगती है पहनाने के बाद। अभी मैं आपको सामने से दिखा दूंगी कि ये कैसी लग रही है देखने में, क्योंकि ऐसे तो पूरा लुक आ नहीं रहा है। सामने से देखेंगे आप तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। पूरी पीछे से कवर है, कहीं से ठंड नहीं लगेगी। चलिए सामने से दिखाती हूँ। ये देखिए, यहाँ पे हमारी ड्रेस जो है वो कंप्लीट हो गई। आप देख सकते हैं कितनी सुंदर लग रही है कान्हा के ऊपर। यहाँ पे आप एक छोटा सा बटन लगा देंगे, अगर आप मिंट ग्रीन कलर का आपके पास है तो, या फिर स्टोन बटन, तो ये बहुत सुंदर लगेगा। मेरे पास है, अभी मैं ग्लू गन गर्म करके लगा दूंगी। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ वीडियो और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। ये रहा measurement chart सभी साइज के लिए, किसी भी साइज में आप इसे बना सकते हैं। ये देखिए, सबसे पहले हमने यहाँ पे ये ऊन लिया है। ये हमारा ओसवाल का बेबी सॉफ्ट ऊन है, थ्री प्लाई का ऊन है। साथ में टू पॉइंट फाइव एम एम में मैंने क्रोशिया हुक लिया है। सबसे पहले देखें, हम इस तरह से एक लूप बनाएंगे। आप इसकी जगह कोई भी नॉर्मल ऊन यूज़ कर सकते हैं। ये हमने एक बनाया। अब इसमें अपने हुक को डालना है और टाइट करना है। टाइट करने के बाद यहाँ पे हम लंबी सी चेन बना लेंगे। ये देखें, कुछ गिनना उनना नहीं है, ऐसे ही आप लंबी सी चेन बनाइए। चलिए बनाती हूँ, फिर आगे बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए, मैंने यहाँ पे इतनी लंबी चेन बनाई है। अब मैं क्या करूँगी, यहाँ पे हम इसे थोड़ा सा लंबा करेंगे और बीच से कट करके खींच देंगे। ये देखिए, ये हमारी नॉट आ गई। यहाँ से जो एक्स्ट्रा ऊन है उसे भी कट करके हटा देना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे चेन बना ली है। अब हम इस चेन के अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे। आप किसी भी साइज में करिए, आपको इसी तरह से बुनाई स्टार्ट करनी है, एक लंबी सी चेन बना के। अब देखिए, अपने हुक के ऊपर इस चेन को रखेंगे और यहाँ से हमने ऊन को निकाला। ये देखें, निकालने के बाद हम एक चेन बनाएंगे और इसका ये जो छोटा वाला ऊन देखिए दूसरे साइड से आएगा जब आप बुनेंगे तो उसे हम इसी में इस तरह से ऐसे दबा देंगे।
ये देखिए, ये हमने दूसरी चेन बनाई, फिर हम इसे इधर से इधर कर देंगे। ये हमने तीसरी चेन बना ली। हमें तीन चेन बनानी है टोटल। और अब हम इसे पास से कट कर सकते हैं। ये देखिए हमने इसे फंसा दिया है, यहाँ पे हमारा लॉक हो चुका है। अब ये जो अभी हमने तीन चेन बनाई, ये भी हमारा एक डबल क्रोशिया ही माना जाता है। हमें टोटल छब्बीस डबल क्रोशिया बनानी है, तो एक हमारी बनी गई है, बाकी की पच्चीस हम और बना लेते हैं इस तरह से। देखिए दूसरी हो गई। कैसे डबल क्रोशिया बुननी है आप ध्यान से देखिए। इस तरह से लपेटा, लपेटने के बाद यहाँ पे हम डालेंगे, ऊन को निकाला और दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। तो चलिए मैं यहाँ पे बनाती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे टोटल छब्बीस डबल क्रोशिया बना दी है, फर्स्ट रो हो गई है। अब सेकंड रो में देखिए हमें सभी साइज में इसी तरह से बुनना है। अभी सभी साइज में आपको बताऊंगी कि फर्स्ट रो में आप कितनी डबल क्रोशिया बुनेंगे। ये देखिए हमने दो चेन बनाई, दो चेन बनाने के बाद हमारी ये जो पहली चेन है हमने इसमें डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। फिर हमने इस तरह से किया, सेम जगह डालेंगे और डबल क्रोशिया बुन देंगे। एक ही चेन में हमने दो बार बुना है। अब दूसरी चेन में हम सिर्फ एक बार डबल क्रोशिया बुनेंगे। फिर तीसरी चेन में हम दो बार बुनेंगे। ये देखें ये एक और ये दो। फिर हमें यहाँ देखिए चौथी चेन में सिर्फ एक बार डबल क्रोशिया बुननी है, तो चौथी चेन में डाल के एक बार बुन दिया। फिर पांचवी चेन में दो बार बुनेंगे, ये एक और ये दो। इसी तरह से पूरा रो कंप्लीट करेंगे, एक चेन में एक बार, अगले में दो बार, फिर अगले में एक बार, फिर अगले में दो बार। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे मैंने सेकंड रो जो है वो कंप्लीट कर दिया। अब जिस तरह से सेकंड रो बुनी है वैसे ही हमारी आगे की सारी रो बुनेगी। एक चेन में एक बार, अगले में दो बार डबल क्रोशिया, फिर अगले में एक बार और अगले में दो बार। बस इसी तरह से हम इसे बुनते चल जाएंगे। चलिए थोड़ा सा बुन के दिखाती हूँ। ये देखिए दो चेन पहले बनानी है, उसके बाद हम यहाँ पे अपनी पहली चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक और यही सेम चेन में ये एक और बार। फिर हमें अगली चेन में सिर्फ एक बार बनाना है। पहले में देखिए हमने दो बार बना दिया, फिर दूसरे में एक बार, फिर तीसरी चेन में दो बार। ये देखें ये एक और ये दो, फिर चौथे में एक बार। बस इसी तरह से इसे लंबा करते चले जाना है। चलिए करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे इतना बुन दिया है। लास्ट में मैंने एक रो जो है वो अपनी रानी कलर से बुन दिया। हम क्या करेंगे, इस तरह से एक चेन बनाएंगे और थोड़ा सा लंबा करके इसे कट कर देंगे तो ये हमारी नॉट आ जाएगी। ये देखें इस तरह से। अगर आप यहाँ पे गिनेंगे कि मैंने कितनी रो बुनी है तो आप देखें एक दो तीन चार पाँच छः सात, टोटल सात रो बुनी है। ये मैं चार नंबर के लिए बना रही हूँ। बहुत खूबसूरत इसकी फ्रिल आती है। हम इस तरह से करके इसकी फ्रिल्स को सेट कर देंगे। ये देखिए थोड़े थोड़े दूर पे इस तरह से करके कर देना है। ये देखिए बहुत आसानी से आप इसे बना सकते हैं, सिर्फ डबल क्रोशिया की हेल्प से ये बन के आपका रेडी हो जाएगा। आप देखें बहुत सुंदर सी ये घेर आती है। तो अब चलिए मैं इसकी मेज़रमेंट आपको बता देती हूँ सभी साइज के लिए। सबसे पहले तो आप इस तरह की चेन बनाएंगे, तो आप एक लंबी सी चेन बना लीजिए। अब इस चेन के अंदर मैंने टोटल छब्बीस डबल क्रोशिया बनाई है चार नंबर के लिए। तो आप देखें आप सभी साइज में कितना बनाएंगे। देखिए यहाँ पे डबल क्रोशिया लिखा है, छब्बीस डबल क्रोशिया हमने चार नंबर के लिए बनाई है। जीरो साइज़ में आपको दस डबल क्रोशिया बनानी है, एक नंबर में चौदह, दो नंबर में अट्ठारह, तीन नंबर में बाईस, चार नंबर में छब्बीस, पाँच नंबर में तीस, छः नंबर में पैंतीस, सात नंबर में चालीस, आठ नंबर में पैंतालीस, नौ नंबर में पचास और दस नंबर में पचपन। इतना बुनने के बाद आप क्या करेंगे, जैसे हमने यहाँ पे अपनी दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी रो बुनी है, ऐसे ही आपको सभी साइज में बुनते चले जाना है। तो जीरो साइज़ में आप देखें तीन रो बुनेंगे, एक नंबर में चार, दो नंबर में पाँच, तीन नंबर में छः, चार नंबर में सात रो जैसे हमने यहाँ पे बुन रखा है, पाँच नंबर में आठ, छः नंबर में नौ, सात नंबर में दस, आठ नंबर में बारह, नौ नंबर में चौदह और दस नंबर में हम सोलह रो बुनेंगे तो हमारी स्कर्ट बन के रेडी हो जाएगी। अब चलिए मैं आपको इसके साथ की चोली बनाना बताती हूँ। अब देखिए चोली के लिए हमने यहाँ पे छब्बीस चेन बनाई है, एक चेन हमारे हुक में, इसके बाद हम एक और दो, दो चेन छोड़ेंगे और जो तीसरी है हम इस तरह से करके तीसरी चेन में डालेंगे, फंदे को निकाला और डबल क्रोशिया बुन दी। अब देखिए हमने यहाँ एक डबल क्रोशिया बनाई है और स्टार्टिंग में हमने जो तीन चेन छोड़ी उससे भी हम एक डबल क्रोशिया मानते हैं, तो हमारी टोटल दो डबल क्रोशिया हो गई। फिर अगली चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीन हो गई। फिर देखिए अगली चेन में हम डबल क्रोशिया बुनेंगे, ये चार हो गई। फिर अगली चेन में हम डबल क्रोशिया बुनेंगे, ये पाँच हो गई। इसी तरह हमें यहाँ अपने सभी चेन में एक एक बार बुनना है। तो हमने छब्बीस चेन बनाई है, हमें यहाँ टोटल पच्चीस डबल क्रोशिया मिल जाएगी। जितनी भी हम चेन बनाएंगे उससे एक कम डबल क्रोशिया हमें मिलेगी। चलिए मैं बुनती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे एक रो जो है वो बुन दी है। अब हम अपनी दूसरी रो बनाएंगे। कैसे बुनना है देखिए, इस तरह से दो चेन बनाइए और यहाँ जो ऊन है ये हम पकड़ लेंगे इसी में। देखिए ये दो चेन बनाई, हमारी एक डबल क्रोशिया हो ही गई। ये हमने अपनी पहली चेन में दूसरी डबल क्रोशिया बना ली। सभी चेन में एक एक बार ही बनाना है। यहाँ पे भी हमें उतनी ही डबल क्रोशिया मिलेगी जितनी नीचे मिली है। तो टोटल हमें पच्चीस यहाँ भी मिल जाएगी। चलिए बुनती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी कि हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे तीन रो बुन दी है। जैसे हमने अपनी दूसरी रो बुनी थी सेम वैसे ही तीसरी भी बुन दी है। अब चौथी रो थोड़ी सी चेंज है क्योंकि हम हाफ डबल क्रोशिया बनाने वाले हैं। आप देखिए कैसे बुनना है। इस तरह से हमने एक और दो, दो चेन बनाई। अब हमारी पहली जो चेन है इसमें डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। फिर हमने इस तरह से किया, अगले में डाला, फंदे को निकाला और तीनों को उतार दिया। जब हम तीनों फंदे को एक साथ उतारते हैं तो इसे हम हाफ डबल क्रोशिया कहते हैं। तो चलिए मैं इसी तरह से यहाँ सभी चेन में एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि हमें क्या करना है।
ये देखिए हमारा पीस यहाँ पे रेडी हो गया है। तो मैंने यहाँ पे चार नंबर के कान्हा के लिए छब्बीस चेन बना के इसमें तीन रो डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की रो बुनी है। सबसे पहले आप चेन देखिए कि सभी साइज़ में आप कितनी कितनी चेन बनाएंगे। तो देखिए जीरो साइज़ में आपको बारह चेन बनानी है, एक नंबर में चौदह, दो नंबर में अट्ठारह, तीन नंबर में बाईस, चार नंबर में छब्बीस, पाँच नंबर में अट्ठाईस, छः नंबर में तीस, सात नंबर में चौंतीस, आठ नंबर में अड़तीस, नौ नंबर में बयालीस और दस नंबर में छियालीस चेन बनाएंगे। कितनी कितनी रो बुनेंगे वो भी देख लीजिए। तो जीरो साइज़ में आपको दो रो बुननी है। मैंने देखिए यहाँ पे वन पॉइंट फाइव लिखा है, एक रो डबल क्रोशे की और दूसरी हाफ डबल क्रोशे की। एक नंबर में दो रो, दोनों डबल क्रोशे की, दो नंबर में तीन रो जिसमें से दो डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की, तीन नंबर में तीन रो, तीनों डबल क्रोशे की, चार नंबर में हमारी चार रो जिसमें से तीन डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की, जैसा कि हमने यहाँ पे बुना हुआ है। पाँच नंबर में चार रो, चारों डबल क्रोशे की, छः नंबर में पाँच रो जिसमें से चार डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की, सात नंबर में पाँच, पाँचों डबल क्रोशे की, आठ नंबर में छः, छः डबल क्रोशे की, नौ नंबर में सात, सातों डबल क्रोशे की और दस नंबर में आठ, आठों डबल क्रोशे की। तो देखिए मैंने यहाँ पे बनाया है। सेम तरीके से हम एक पीस और बना लेंगे। तो मैंने दोनों बना लिया है। अब मैं आपको कैप का भी बता देती हूँ। कैप भी मैंने यहाँ पे बुन दी है। यहाँ पे भी हमने यहाँ उतनी ही रो बुननी है जितना चौड़ा हमने इसे बनाया है। बस मैंने एक बार आउटलाइन कर दी है अपनी रानी कलर से, ये पूरा कंप्लीट करने के बाद, जिससे यहाँ पे थोड़ा सा हमारा कॉम्बिनेशन अच्छा लगे। बस यहाँ पे चेंज है तो क्या, हमने यहाँ पे छब्बीस चेन बनाई थी बट यहाँ हमने बीस चेन ही बनाई है। तो कैप के लिए देखें आप कितनी चेन बनाएंगे। बुनना इतना ही चौड़ा है, बस ये जो लंबाई है इसकी कम रहेगी। तो जीरो साइज़ में आप बारह चेन बना लें, एक नंबर में चौदह, दो नंबर में सोलह, तीन नंबर में अट्ठारह, चार नंबर में बीस, पाँच नंबर में बाईस, छः नंबर में छब्बीस, सात नंबर में तीस, आठ नंबर में बत्तीस, नौ नंबर में चौंतीस और दस नंबर में छत्तीस। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं यहाँ से। देखिए आप जब भी स्क्रीनशॉट लें तो वीडियो की क्वालिटी को थोड़ा सा हाई कर लें, जिससे आपको एक एक डिजिट क्लियर दिखाई दे। अब हमारा हो गया है। अब चलिए इसे हम सिल देते हैं। तो हमें कैसे सिलना है, सबसे पहले तो देखिए ये यहाँ से यहाँ तक जितनी लंबाई है उसका आधा हमारा यहाँ आ रहा है, तो आधा से हम कम सिलेंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक हम सिलते हैं, इसे ज्वाइंट करते हैं। तो चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए इसे हमने इतनी दूर सिल दिया है। अब हम कैप सिलेंगे। कैप हमें कैसे सिलनी है, सिंपल इस तरह से मोड़ना है और मोड़ने के बाद ये देखिए थोड़ा सा ऐसे तिरछा सिल देंगे। तो ये मैंने सेम कलर का ऊन डाल दिया है। ये देखिए ये इस तरह से करके इसे सिल दूंगी। अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुत आसानी से बन जाता है।
ये देखिए सुई को उल्टा करके सिलती हूँ तो नहीं फंसेगा, क्योंकि ये जो मेरी सुई है वो स्वेटर सिलने वाली नहीं है, तो उल्टा करके सिलते हैं तो प्रॉब्लम नहीं होती है। ये देखिए ये सिल गया। बस यहाँ से हम नॉट लगा के कट कर देंगे। ये मैंने कट कर दिया। अब हमें इसे ओपन करना है। ये देखिए खोलने के बाद हमारा ये जो सेंटर में हमने सिला है वो हिस्सा यहाँ एकदम सेंटर में लगाएंगे और इसके एक हिस्से को यहाँ पे सिल देना है, दूसरे हिस्से को इस तरह से फैला के सिल देना है। ये देखिए पीछे से हल्का हल्का सा जितना सिलने भर के चाहिए उतना ही सिलिए। चलिए सिल देती हूँ और फिर यहाँ एक डोरी डाल देंगे तो ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे हमारा ये सिल गया है, मैंने डोरी भी डाल दी है। और एक चीज़ और, ये देखिए ये स्कर्ट जो थी इसमें भी मैंने एक लंबी सी डोरी बुन के और बीच में ही सिल दिया है, तो ये हमारा हो गया है। अब चलिए पहना के दिखाती हूँ। अब देखिए गाइस हमारी ड्रेस यहाँ पे रेडी हो गई है। अभी मैंने इसे चार नंबर को पहनाया है, बट आप इसे चार नंबर, पाँच नंबर और तीन नंबर को पहना पाएंगे। बाकी measurement chart मैंने शेयर किया ही है, आप इसे किसी भी साइज में बनाइए पहनाइए। I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।